नमस्कार मित्रों मैं डॉक्टर धर्वेंद्र कुमार मेरे YouTube चैनल जिब्या हेमियो केर में एक वार फिर आप लोग को स्वागत हैं दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग के लिए एक महत्पुन वीडियो लेकर आए हैं इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखना न भूलें दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को हिमियो पैथि की एक महत्पुन टबलेट के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है गलेंडुलेक्स दोस्तों यह गलेंडुलेक्स टबलेट है जो वीजल कंपनी की आती है और दोस्तों इस टबलेट का जैसा की नाम है गलेंडुलेक्स तो दोस्तों गलेंडु का मतलब बता है गलेंड गिल्टी तो यहां गिल्टी यानि किसी भी परकार के अगर गिल्टी है किसी परकार का अगर आपको कहीं भी सरीर के किसी भी अंग में अगर गिल्टीयां है सरीर में गले में अगर उसमें सुजन है उसमें दर्द करता है तो यह ग्लैंड Stage लिए बहुत ही पाइदे बन जोगा और या बहुत ही रामबान गिल्टी के लिए है तो यह दवा है आपके सरीर के किसी भी हिस्से में अगर कलैंड होता है गिल्टियां होता है चाहे हुआ ग locally गिल्टियां हो जिसमें कि आपको खाने में तकलिफ होती है मुख फुलने में तकलिफ होती है या फिर किसी चीज को घुटने में तकलिफ होती है अर्थात या अगर टॉंसिल भी अगर बरा हुआ है तो उसमें भी यह दवा काफी फाइदेवन्द है इसके अलाबे दोस्तो यदि आपके कान के नीचे अगर इ हाईडोशील है हाईडोशील के भगल में या हाईडोशील में अगर इस्टोन हो जाता है इस में तो उसमें भी यह दवा बहुती खाइदेमंग है दोस्तों यह दवा आपको मैं बता दो कि यहां तक कि अगर अनली होती है उस अननली में अगर सुजन है और सुजन के साथ अगर दर्द है तो ग्लेंडू लेक्स आपके लिए बहुत ही फाजे मंदूगा चुकि दोस्तों इस दवा में कई ऐसे महत्पुन आउस्दी मिलाया गया है और में जिसमें सबसे पहला दॅदो सुल दोस्तों मेडि सीन है वह है और सेनिक ऐओडेटम और या और सेनिक ऐओडों का जो अकेसों ह्वाद करके आपको अगर गलें में इस शूजन हो गया है कले में गिल्टीया हो गया है तो उसमें ये दवा बहुत ही खायरेबंद होते हैं कि अगर प्रिशानीे होता है तो यह दवा आपको प्राइटा कार्व आपकी जो ग्लेंड है उसको सब्ट करके और इसको बहुत कम समय में उसको गला देता है उसके बाद है दोस्तों ब्राइटा आयोट अगर आपके सरीन में इस्टोन है और खास करके उसमें अगर आयोडीन की कमी है तो उसमें यहां बहुती फैदे मन्द है अगली मेडीसीन है दोस्तो बेला डूना अगर आपका जो इस्टोन है जो आपका गिल्टियां है वो अगर लाल है दिखने में लाल है वो जगह गर्म है और काफि उसमें दर्द होता है उसमें उसको छूने के by दर्ध हिए अगर उसमें यह आपको कभण होता है तो उसके लिए एक भी मेडिसीन है दोस्तों कलकेरिया यह कलकेरिया आयूट सबी परकार के के अस्टून को गलाने में मदद करता है तो इस परकार इस में कई मेडिशीन मिला हुआ है जो कंभीनेशन करके इस心 अर्था को बनाया जिए जो सभी परकार के स्टून में लावदायक होते हैं तो दोस्तो इस दबाख को लेना है तो इस दवा को दोस्तों आपको हर हेमियोपैथिक काउंटर पर आपको प्लब्ध हो जाएगा इस दवा को दोस्तों अगर व्यस्क है यानि जो 11 साल से नीचे के जो बच्चे होंगे उनको एक एक गोली तीन बार सुसुम पानी के साथ गुनगुने पानी के साथ लेना है और 11 साल से उपर के जो बेखती है उनको दो दो टबलेट दीन में तीन बार सुसुम पानी के साथ गुनगुने पानी के साथ लेना है तो दोस्तों मुझे उमीद है कि यह वीडियो आप लोगो बहुत ही पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें शच्क्राइब करें और बिल बटन को दबाना न भूलें तो आज के लिए इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद